Hello friends, this is Mayank and now we are going to discuss कि किस तरह से हम Conferenza ऐप के अंदर में क्वेरीज वाला सेक्शन देखेंगे। सबसे पहले तो आपको Conferenza ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड करना है और उसके बाद अपना मोबाइल नंबर डाल के आप उसको एक्सेस कर सकते हो। मोबाइल नंबर आप रजिस्टर्ड वाला ही यूज़ करना क्योंकि उससे काफ़ी सारी चीज़ें लिंक्ड रहेगी। उसके बाद सबसे पहली चीज़ आप अपना प्रोफाइल में जाके डिटेल ऐड कर दो माय प्रोफाइल में। So mobile number, email ID and everything you should add. And after that what you should do is my orders में जाइए यहाँ पे, और इसके बाद आपको यहाँ पे जो जो आपने परचेज़ किया है कोर्सेस और बुक्स, वो सारी की सारी चीज़ें यहाँ पे आपको दिखेगी। सो, uh, मैंने डेमो के लिए मेरे आईडी में जिंदल सर के, मेरे पंकज सर के, दर्शन सर के कुछ कुछ ऑर्डर्स ऐसे डाल रखे हैं जिससे मेरे को आइडिया आता रहता है कि कौन से कोर्स में क्या चल रहा है। अब एग्जाम्पल के लिए इसके अंदर मैं जाता हूँ जैसे S F M regular batch, तो मुझे यहाँ पे पता चल जाएगा कि कितने लोगों ने क्वेरीज पूछी है, कौन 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 से सब्जेक्ट में क्वेरीज पूछ रहा है। सो, यहाँ पे दो चीज़ें आती हैं कि क्या कहते हैं, एक तो आता है कि हेडिंग और दूसरा आता है सर आपका डाउट। तो डाउट सबसे पहले जो एडिट वाला बटन है या पेंसिल वाला, वहाँ पे जाओगे तो आप पूछ सकते हो, आपके कोर्स का नाम ऊपर आएगा। इमेजेस डालना आपको अपनी बुक से कंपलसरी है। उसके बाद आप क्वेरीज, आपकी जो भी क्वेरी होगी आप टाइप कर सकते हो। उसके बाद आप टॉपिक का नाम लिख के पोस्ट करो तो वो यहाँ पे दिख जाएगी। और जैसे साइड में आप देखोगे तो रेड अगर मार्क आ रहा है यानी कि वो पेंडिंग है, और ग्रीन मार्क आ रहा है यहाँ पे, इसका मतलब उन क्वेरीज का रिप्लाई आ चुका है। जब यहाँ पे क्वेरीज बढ़ जाएंगी तब आप इन स्क्रॉल बार का इस्तेमाल कर सकते हैं काफ़ी सारी चीज़ें पता करने के लिए। तो जो क्वेरीज आंसर्ड है सिर्फ वो देखना है तो आप यहाँ पे आ जाइए। पेंडिंग क्वेरीज देखना है जिनका आंसर अभी तक नहीं आया है, आपको सॉल्व करना है तो आप यहाँ पे आ जाओ। मैंने पूछी हुई क्वेरीज यहाँ पे आ जाएगी, मैंने आंसर की हुई क्वेरीज यहाँ पे आ जाएगी। इस तरह से सब कुछ मिलेगा। और आखिरी में अच्छा, यहाँ पे मैं एक्टिव स्टूडेंट्स देख सकता हूँ कि कौन-कौन से स्टूडेंट्स एक्टिव हैं अभी इस कोर्स के अंदर में। So these are the latest students, उनका नाम और उनकी सिटी आपको यहाँ पे दिख जाती है, ठीक है। इसके बाद माई अर्निंग्स में अगर आप जाएंगे तो आपने कितने कमाए पैसे ये आपको दिखेगा। This is the, this is something we can say the motivating part in the queries, जिसमें आपको क्वेश्चन पूछने पे आज एज ऑफ नाउ जब मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो पाँच रुपये पर क्वेश्चन पूछने पे, पाँच रुपये पर क्वेरी आंसर करने पे, अ, पैसे मिलते हैं। जितने आंसर्स पे आपकी सेटिस्फाइड रेटिंग रहेगी, रेटिंग जितनी ज़्यादा रहेगी उतने आपको क्रेडिट मिलेगा। इसके बाद अनसेटिस्फाइड पे पैसे कटते हैं। अगर आप गलत दे रहे हैं, कुछ भी लिख रहे हैं, स्पैमिंग कर रहे हैं या ऐसा कुछ पता चल रहा है तो ब्लॉक भी हो सकता है और पैसे कम भी होते हैं उससे। सो यहाँ पे कुछ एफ ए क्यूज़ है जो मैंने डाल रखे हैं। इसके बाद हम कुछ एक क्वेरी में जाते हैं, देखते हैं।
लेट से मैं यहाँ पे आ गया और लेट से मैं इसके अंदर जाता हूँ, जैसे ये कॉर्पोरेट वैल्यूएशन में किसी ने क्वेरी पूछी तो फ़ोटो वो अपलोड करिए, आप देखोगे तो क्लियरली आपको ऊपर नीचे आप उसमें कर सकते हो। फिर ये दूसरा है। इसके बाद किसी ने क्वेश्चन पूछा था और किसी और ने इसका आंसर किया है तो रेटिंग आई है आपका यहाँ पे। अब रेटिंग अगर आप देखोगे तो नॉट सेटिस्फाइड आई है, इसका मतलब करण ने जो आंसर दिया वो सेटिस्फाइड नहीं था, इसलिए किसी ने नॉट सेटिस्फाइड का बटन दबाया। और जैसे ही कोई नॉट सेटिस्फाइड का बटन दबाता है तो आपके अर्निंग में से पैसे थोड़े बहुत कट जाते हैं। कितने कटते हैं, कितने अर्न होते हैं, ये सब का कैलकुलेशन सिस्टम जनरेटर होता है, डिपेंड्स। तो जितनी ज़्यादा सेटिस्फाइड रेटिंग आए आपको उतना ज़्यादा अच्छा है, ठीक है। तो ये है, अगर आपको रेटिंग हटानी है आप हटा दो। अब आगे जाते हैं, ये हो गया। पेंडिंग क्वेरीज का आप यहाँ पे रिप्लाई कर सकते हैं, जैसे किसी ने यहाँ पे कुछ पूछा है, हाँ ये रहा, तो why can't we use regression formula to calculate the beta. यहाँ पे मैं रिप्लाई कर दूंगा इनको, we can use the regression formula in this question also, also and you will get the same answer. ठीक है, ये मैंने पोस्ट कर दिया, तो यहाँ पे मेरे नाम से आंसर आ गया। और अब मैं अगर मेरी अर्निंग में जाके देखूँ तो थोड़ी अर्निंग मेरी बढ़ चुकी है इसकी, थोड़ी देर पहले आपने देखा था। सो क्वेरीज आंसर्ड में भी आ गया मेरा नाम और यहाँ पे अर्निंग भी बढ़ी हुई दिखती है। So this is how this query section is going to work. यहाँ पे आने के बाद में इसके अंदर में, अ, लेक्चर्स चालू हो जाते हैं। आपको शायद ब्लैंक स्क्रीन, ब्लैक स्क्रीन दिख रही होगी बिकॉज यहाँ पे सिक्योरिटी लगाई हुई है, तो सारे वीडियोस यहाँ पे दिखेंगे। ई बुक्स में आपको सारी बुक्स दिख जाती है। So this is how you have to access. कहाँ एक्सेस करना है सर आपको? कोर्सेज के बाजू में बुक स्टोर, बुक स्टोर के बाजू में जो माई ऑर्डर्स आता है वहाँ पे।